तो इस वाले क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों, एक गैल्वेनोमीटर है जिसकी रेजिस्टेंस ऑलरेडी 9 ohm दे रखा है। चलो एक गैल्वेनोमीटर बना लेते हैं। और ये जो गैल्वेनोमीटर है इसकी खुद की रेजिस्टेंस 9 ohm ऐसा क्वेश्चन में दिया जा रहा है प्यारे बच्चों। और शंटेड बाय ये वायर ऑफ रेजिस्टेंस 2 ohm. अब, अब जो है ये galvanometer so that total current 1 ampere read कर रहा है, मतलब ये जो डिवाइस है गैल्वेनोमीटर करंट रीडिंग के काम आ रहा है। मतलब इस शंट को मैं पैरेलल में कनेक्ट करूंगा जिससे ये लो रेजिस्टेंस आमीटर बन जाएगा। तो ये 2 ohm का रेजिस्टेंस करेंगे तो ये पूरा डिवाइस जो है डॉट डॉट डॉट, ये पूरा डिवाइस ये आमीटर की तरह काम करने लगा और ये पूरा 1 एम्पियर करंट यहाँ से रीड कर रहा है, ऐसा बताया जा रहा है क्वेश्चन में, 1 एम्पियर करंट। तो current pass through the shunt, मतलब शंट से कितनी करंट जाएगी। अब इसका भी रेजिस्टेंस दिया, इसका भी रेजिस्टेंस दिया है, तो शंट से करंट निकाल दो ना, यहाँ से जो करंट जाएगी, कुछ करंट गैल्वेनोमीटर में चली गई, गैल्वेनोमीटर में मान लो आई चली गई, तो शंट के थ्रू कितनी चली जाएगी, 1 माइनस आई, 1 तो टोटल आई थी। अब 0.1, ये जो 0.1 है और ये जो 0.2 है, इसके क्रॉस ये दोनों पैरेलल में है तो पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा। तो I मल्टीप्लाइड बाय गैल्वेनोमीटर का resistance equal to 1 minus I और मल्टीप्लाइड बाय रेजिस्टेंस 2, तो यहाँ से आ जाएगा 9i और ये आ जाएगा 2 माइनस टू आई, मतलब eleven I is equal to 2। तो आई की वैल्यू टू अपान इलेवन एम्पियर, मतलब जो करंट आई थी वो बहुत कम अमाउंट ऑफ करंट गैल्वेनोमीटर में चली गई, तो बहुत ज़्यादा कम मतलब गैल्वेनोमीटर में चली गई। अब आ, आ, शंट के थ्रू कितनी करंट गई होगी, तो शंट के थ्रू करंट कितना है, 1 माइनस आई है, तो 1 माइनस आई की वैल्यू टू अपान इलेवन है, तो 11 और ये 2 मतलब नाइन अपान इलेवन एम्पियर, मतलब ये जो है पॉइंट एट एम्पियर, आ, चला जाएगा शंट के थ्रू और पॉइंट टू एम्पियर चला जाएगा, आ, गैल्वेनोमीटर के थ्रू, क्योंकि गैल्वेनोमीटर के की रेजिस्टेंस इस शंट से कमी होती है, शंट लो रेजिस्टेंस होता है, बाईपास की तरह काम करता है, तो ज़्यादा करंट इधर जाती है, कम करंट इधर जाती है, तो ये पॉइंट टू एम्पियर मतलब ये वाला। चलो।